नेमस्कार मैं निर्मला बुल रही हूं। ज़ाफर पुझाई होगा ही, क्या पूझा करणा ये भगति है। अगर नहीं तो फिर भगति का पूरा स्वरूप क्या है? देखो निर्मला, पहले भी हमने बताया है कि भगति जो है ना, हमारे सब के अंदर होती है। और जो पूजा पाठ है ये भी भक्ति है और भगवान का नाम लेना ये भी भक्ति है लेकिन इसको हम अलग-अलग तरह से क्लासिफिकेशन कर देते हैं मतलब अलग-अलग तरह से बर्नना करते हैं कि कितने तरह की भक्ति है अगर ऐसे देखा जाए तो अलग-अलग बर्नन है लेकिन मैं तुम्हें बताती हूं जो आसान तरीका है वो एक है साधन भक्ति और एक हो गया रागानुगा भक्ति जैसे कहते हैं एक है सकाम भक्ति एक है निसकाम भक्ति तो जो सकाम भक्ति है जो साधन भक्ति है उसमें आता है तुमारा पूजा पाठ होता है भगवान को दि प्रसाद दे रहे हो, यह सब दे रहे हो, तभी पूजा हो रहा है, नहीं है, अगर भाव से भक्ती है तो तुम भगवान का नाम ले रहे हो वही भक्ती है और बिलकुल सुद्ध मन से इधर उधर की विचार ना करके अगर हम भगवान का नाम लेते हैं निरंतर लेते हैं और हर टाइम जैसे हम कुछ काम भी कर रहे हैं तो मन भगवान में ही लगा है हम अ तो जो सकाम भक्ती है वहां से इंसान सुरू होता है थोड़ा थोड़ा जैसे हम अपनी घर में ही सीखे होते हैं कि अच्छा ऐसे जाओ भगवान को प्रणाम करो ऐसे जाओ भगवान को फूल चड़ाओ यह सब हम बचपन में घर में ही सीखे होते हैं लेकिन धीरे धीरे जब भगवान की तरफ आ सकती होता है, भगवान की तरफ प्रेम बढ़ता है, तो ये रागानुगा भक्ती में पहुंच जाता है, और जब रागानुगा भक्ती बहुती उच्चस्तर में पहुंचता है, तब ये प्रेमा भक्ती में पहुंचता है, तो असली भक्ती का जो यही है और भगवान की तरफ प्रेम आजाए मन में तो उससे बड़ी भक्ति और कुछ है ही नहीं हरे कृष्णा